उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। कितना आसान है यह तुम्हारे लिए। सुबह उठने के बाद वह चिड़चिड़ी थी। तुम्हें मुझे रोकने का कोई हक नहीं है। तो गाइस आप भी जानना चाहते हैं इसी तरीके के वाक्यों को तो लास्ट तक मेरे साथ जरूर बने रहिए इस वीडियो में। ठीक है गाइस, पहला वाक्य है मैं अपने वादे से नहीं मुकरता। मैं अपने वादे से नहीं मुकरता वाक्य है। कैसे बनाएंगे इसको इंग्लिश में? I don't weasel out. I don't weasel out. Next है क्या उसने उस मामले का नाजायज़ फ़ायदा उठाया? क्या उसने उस मामले का नाजायज़ फ़ायदा उठाया? कैसे बोलेंगे इसको इंग्लिश में? Did she take undue advantage of that matter? Did she take undue advantage of that matter? मानना पड़ेगा कि तुम बेशर्म हो। मानना पड़ेगा कि तुम बेशर्म हो अगर बोलना है तो कैसे बोलेंगे इसको इंग्लिश में? I have to admit that you are shameless. I have to admit that you are shameless. Next है देखते ही देखते वह गायब हो गया। देखते ही देखते वह गायब हो गया, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? He disappeared in no time. He disappeared in no time. In no time यानी कि देखते ही देखते, अब यानी कि बिना समय के। नेक्स्ट है मुझे प्यास लगी है। मुझे प्यास लगी है, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I am feeling thirsty. I am feeling thirsty. तो गाइज अभी तक आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए। ठीक है गाइज, नेक्स्ट है इस बात का ख्याल रखना कि आप उससे कुछ नहीं कहोगे। इस बात का ख्याल रखना कि आप उससे कुछ नहीं कहोगे, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Keep this thing in mind that you will not say anything to him. Keep this thing in mind that you will not say anything to him. मैं घबरा रहा हूँ। मैं घबरा रहा हूँ अगर इसको इंग्लिश में बताना है तो इसको कैसे बोल सकते हैं? I am nervous. अक्सर बहुत ही छोटा सा वाक्य है और हम यूज भी करते हैं इसको, तो इंग्लिश में बोल सकते हैं इसको I am nervous. Next है उनका निधन हो गया है। अगर कोई एक्सपायर हो जाता है उस टाइम पे तो हमें बताना होता है तो कैसे बोलेंगे? He has passed away. He has passed away. ठीक है गाइस, I hope आपको सेंटेंस समझ आ रहे होंगे। मैं तुम्हें बता रहा हूँ अपनी सारी बुरी आदतों को छोड़ दो। मैं तुम्हें बता रहा हूँ अपनी सारी बुरी आदतों को छोड़ दो। अगर इंग्लिश में बोलना है तो कैसे बोलेंगे? I am telling you give up your all bad habits. I am telling you give up your all bad habits. यह एक अपशकुन है। यह एक अपशकुन है, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे guys? It is an ominous. It is an ominous. I hope आपको सेंटेंसेस समझ आ रहे होंगे।
मामला बहुत बिगड़ता जा रहा है, मामला बहुत बिगड़ता जा रहा है। अगर इस तरीके से हमें इंग्लिश में बताना है इसको तो कैसे बताएंगे? The matter is getting spoiled, the matter is getting spoiled. आप देख सकते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस है, इसीलिए वर्ब में I N G लगाई गई है। नेक्स्ट है, उसकी काली जुबान है, उसकी काली जुबान है। अगर इस तरीके से किसी को बोलना है तो कैसे बोलेंगे? She has a biting tongue, she has a biting tongue. Next है, नीचे आओ बेड पर मत कूदो। अक्सर बच्चे इस तरीके से करते हैं और उनको बोलना पड़ता है, तो इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं उनको? Come down don't jump on the bed, come down don't jump on the bed. Don't, do not का कंट्रक्शन है, ठीक है गाइस। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। नेक्स्ट है, टीवी देखना बंद करो, टीवी देखना बंद करो। बच्चों से इस तरीके से बोल देते हैं तो कैसे इसको इंग्लिश में बोल सकते हैं उनको? Stop watching television, stop watching television, ठीक है। नेक्स्ट है, किताबें लाने के लिए मुझे बाद में याद दिलाना, किताबें लाने के लिए मुझे बाद में याद दिलाना। जैसे कोई भी फादर जाते हैं और उन्हें याद दिलाना होता है तो कैसे बोल सकते हैं इसको इंग्लिश में? Remind me later for bringing books, remind me later for bringing books. Next है, मार्केट से तुम कब आए, मार्केट से या बाजार से आप कब आए, कैसे बोलेंगे इसको इंग्लिश में? When did you come from market, when did you come from market. आप देख सकते हैं ये जो है पास्ट इंडेफिनिट का है, इसीलिए इसमें डिड का यूज किया गया है। नेक्स्ट है, वो थोड़ा अजीब है, वो थोड़ा अजीब है। अगर बोलना है कैसे बोलेंगे इसको इंग्लिश में? He is a bit of queer fish, he is a bit of queer fish. Next है, उसे दुनियादारी की कोई समझ नहीं है, उसे दुनियादारी की कोई समझ नहीं है। जैसे कोई होता है इनोसेंट तो उसके लिए बोलते हैं, यूज करते हैं, तो कैसे बोलेंगे इसको इंग्लिश में? He is not worldly wise, he is not worldly wise, ठीक है गाइस। नेक्स्ट है, मुझ पर किसी ने जादू टोना कर दिया है, मुझ पर किसी ने जादू टोना कर दिया है। अगर इंग्लिश में इसको बोलना है तो कैसे बोलेंगे? I have got a hex on me, I have got a hex on me. और प्रेजेंट परफेक्ट का है इसीलिए हमने हैव का यूज भी किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, मैं तुम्हारी रग रग से वाकिफ़ हूँ, मैं तुम्हारी रग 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 से वाकिफ़ हूँ या फिर मैं तुम्हें अच्छे से जानता हूँ, ऐसे ही बोल सकते हैं। तो कैसे बोलेंगे इसको इंग्लिश में? I know you inside out, I know you inside out. मेरे साथ साथ गाइस प्रैक्टिस भी जरूर करिए, ठीक है। नेक्स्ट, तुम शायद मुझे अच्छे से जानते नहीं, तुम शायद मुझे अच्छे से जानते नहीं। अगर किसी को बोल बोलना है या पूछना है तो कैसे बोलेंगे इंग्लिश में? You probably don't know me very well, you probably don't know me very well. Probably शायद, ठीक है, प्रोबेबली मीन्स शायद। नेक्स्ट है, चलो आज मिलते हैं। चलो आज मिलते हैं, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Let's catch up today. Let's catch up today. Next, वह सफ़ेद झूठ बोलता है। वह सफ़ेद झूठ बोलता है। अगर किसी के बारे में बताना है कि वह तो सफ़ेद झूठ बोलता है, इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? He lies through his teeth. He lies through his teeth. Next, उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसके पैरों तले जमीन खिसक गई, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? He was dumbfounded. He was dumbfounded. कितना आसान है तुम्हारे लिए यह कहना। कितना आसान है तुम्हारे लिए यह कहना, इसको इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? कैसे? How easy is it for you to say. How easy is it for you to say. How easy मतलब कितना आसान। नेक्स्ट, सुबह उठने के बाद वह चिड़चिड़ी थी। सुबह उठने के बाद जैसे बच्चे होते हैं कभी-कभी तो वो चिड़चिड़ा जाता है, कैसे इसको इंग्लिश में बोल सकते हैं? She was cranky after waking up in the morning. She was cranky after waking up in the morning. चिड़चिड़ी के लिए क्रैंकी का यूज़ किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, तुम्हें मुझे रोकने का कोई हक नहीं है। तुम्हें मुझे रोकने का कोई हक नहीं है, इसको इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? You have no right to stop me. You have no right to stop me. And this is for you. Translate it in English and write answer in the comment box. कितना आसान है आपके लिए इस वीडियो को लाइक करना, ठीक है गाइज। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स।